तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में जो माई फाइल, जो कि एक सॉफ्टवेयर होता है, ये बोल सकते हैं फाइल मैनेजर होता है, जो कि प्री इंस्टॉल होता है samsung के हर डिवाइस में, इसमें वन you होता है। माई फाइल में एक नया अपडेट आया और उसमें नए फीचर को ऐड किया गया है। दोस्तों क्या है ये नए फीचर, कैसे यूज़ करेंगे और कहाँ मिलने वाले हैं। सबसे बड़ा जो उसमें नया फीचर ये है कि दोस्तों जो पहले वाला माई फाइल था उसमें रिसाइकिल बिन का ऑप्शन तो था, बट उसमें रिस्टोर का ऑप्शन नहीं था, उसमें रिस्टोर नहीं कर पाते थे। बट अब आपको वहाँ पर रिस्टोर वाला ऑप्शन भी मिल जाएगा। रिसाइकिल बिन पे रिस्टोर कैसे करें और भी सम इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे क्या नए फीचर है, कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जाना है आपको गैलेक्सी स्टोर में या अपने जाना है प्ले स्टोर में। तो मैंने ये गैलेक्सी स्टोर में मुझे अपडेट मिला था, यहाँ जाने के बाद आपको कर लेना है इस पर सर्च का ऑप्शन पे। यहाँ ऊपर आपको सर्च करना है सैमसंग माई फाइल। अगर आप अपडेट में वहाँ जाके भी देख सकते हैं माई अपडेट में, और चाहें तो आप यहाँ पर टाइप करके भी देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर मैं अपडेट कर चुका हूँ तो मुझे वहाँ दिखेगा नहीं, तो मैं आपको यहाँ पर टाइप करके बता देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ सैमसंग माई फाइल लिखेंगे सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा, टॉप में ये अपडेट ये आपको मिल जाएगा, ये ऐप मिल जाएगी। जैसे ही आप खोलेंगे नीचे आपको अपडेट का ऑप्शन मिल रहा होगा जहाँ मुझे ओपन दिया है। और यहाँ पर आप देखेंगे लास्ट अपडेट कब हुआ है, 20 अप्रैल को ये लास्ट अपडेट हुआ है, जो कि इसमें नए चेंजेस आए हैं और नए अपडेट आए हैं। और यहाँ पर आपको भी लिखे हुए मिल जाएंगे new feature in my file. आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा ब्लर है तो मैं उसको क्लियर कर देता हूँ। अब आपको दिख रहा होगा you can perform the five, यहाँ पर ही अपडेट आपको मिला है। तो सबसे पहला जो अपडेट है यहाँ पर, सबसे जो पहला फीचर है इसमें ये कि अगर आप 5 काम इकट्ठे कर सकते हैं, मतलब अगर आप कॉपी कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, तो आप इस एक टाइम पे 5 टास्क इकट्ठे कर सकते हैं। मतलब एक फोल्डर से दूसरे में कॉपी, दूसरे से तीसरे में इकट्ठे कैसे, तो मैं आपको करके बताता हूँ। लाइक मैं यहाँ पर गया अपने इंटरनल स्टोरेज में, यहाँ जाने के बाद मुझे कोई सा भी फोल्डर जिसमें थोड़ा ज़्यादा डेटा हो उसको मूव करना है। तो लाइक मेरे पास यहाँ पर डेटा सबसे ज़्यादा इसमें, तो जिसमें सबसे ज़्यादा डेटा होगा मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। लाइक ये अलार्म वाला फोल्डर मेरा बहुत ज़्यादा है, तो मैंने उसको अलार्म वाले फोल्डर को यहाँ सिलेक्ट करा। सिलेक्ट करने के बाद आप नीचे देखेंगे आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो मैं पहला यहाँ पर ले लेता हूँ कॉपी वाला ऑप्शन, ठीक है। अब मैंने कॉपी वाला ऑप्शन ले लिया। कॉपी पे जाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इतने सारे ये दिख रहा होगा कौन से फोल्डर को चूज़ करना है। तो मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक नया फोल्डर बना लिया ऐसे के नाम से, और यहाँ पर आके मैंने उसको कर दिया कॉपी है। तो आपने यहाँ जैसी कॉपी here करेंगे तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा होगा, देखेंगे कैंसिल के बगल में हाइड पॉपअप, जो कि पहले नहीं आता था। पहले जब तक कॉपी ना हो आप दूसरा काम नहीं कर सकते थे, बट अब आप इसको हाइड करके दूसरा भी काम कर सकते हैं। आप देखेंगे ऊपर की तरफ, आप देखेंगे नोटिफिकेशन में तो आपको दिख रहा होगा यहाँ कॉपी भी चल रही है और मैं वहाँ दूसरा काम भी कर सकता हूँ। और उसके बाद मुझे दूसरा काम क्या करना है, मैं अलार्म के अंदर फोल्डर में गया, यहाँ से मैंने एक कॉल नाम से फोल्डर है उसको उठाया और यहाँ से कॉपी करा। इसको मैंने कॉपी करा, इसको भी कॉपी मैंने ये ऐसे वाला जो फोल्डर था जो मैंने अभी बनाया था, उस फोल्डर में इसको भी मैंने यहाँ से कॉपी कर दिया। कहाँ गया ऐसे एस ए एस ए, जो भी फोल्डर आपको जिस फोल्डर में करना है वो फोल्डर आप ये आ गया। तो अब मैंने इसको भी यहाँ से कॉपी कर दिया। तो अब आप देखेंगे इकट्ठे दो टास्क मेरे इकट्ठे चल रहे हैं, पहला वाला भी कॉपी चल रहा है, दूसरा भी चल रहा है, और इसको भी मैं हाइड कर दूंगा तो इसके बाद भी मैं काम कर सकता हूँ। मतलब ऐसे पांच काम मैं इकट्ठे कर सकता हूँ जिसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पहले क्या होता था, जब तक पहली कॉपी ना हो या मूव ना हो तो आप दूसरा काम नहीं कर सकते। यहाँ कॉपी के अलावा अगर मूव भी करेंगे तो भी वो काम करेगा, बेस्ट काम करेगा, जो कि बहुत ही शानदार फीचर मुझे लगा। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा फीचर है वो है, पहले क्या हो रहा था, जैसे like मैं आपको बताता हूँ दूसरा फीचर क्या है। अब मैंने यहाँ पर गया स्टोरेज में, इंटरनल स्टोरेज में, यहाँ जाने के बाद मैंने जो भी अपना ऐसे वाला जो फोल्डर बनाया है इस पे आया। अब मैं इसको यहाँ से करता हूँ डिलीट। तो पहले क्या हो रहा था, जब अपन इसको डिलीट मार रहे थे, डिलीट करने के बाद वो रिसाइकिल बिन पे तो जा रहा था, बट रिसाइकिल बिन में वहाँ रिस्टोर का ऑप्शन नहीं आ रहा था। बट अब यहाँ पर आपको रिस्टोर वाला ऑप्शन भी मिल जाएगा। ऊपर देखेंगे आपको एडिट और एमपीटी वाला ऑप्शन मिल रहा था, इसमें रिस्टोर वाला ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा था। तो रिस्टोर के लिए आपको करना क्या होगा, अब आपको उसको प्रेस करके रखना है और नीचे देखेंगे आपको रिस्टोर वाला जो ऑप्शन मिल रहा है, आप उस पर रिस्टोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और वो वहाँ पर रिस्टोर हो जाएगा। वापस अगर आप माई फाइल में जाएंगे तो आपको दिख जाएगा कि वो फोल्डर आपका रिस्टोर हो चुका है, जो कि जो इससे पहले वाले अपडेट में वो अब नहीं हो रहा था। और जितने भी इसके ज़्यादा फीचर हैं उसके लिए मैंने एक अलग से पहले वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। आज की वीडियो में मैंने जो अपडेट्स आए थे या नए फीचर्स आए थे वो बताने थे। उसके बाद जो एक और अपडेट है, लास्ट अपडेट, वो है अगर आपकी मेमोरी फुल होती है तो आपको एक नोटिफिकेशन आएगा। मैं दिखा देता हूँ, ये देखेंगे, ये मेरे पास मेमोरी फुल हो गई तो इसलिए नोटिफिकेशन आ गया could not find का। अगर आपकी मेमोरी फुल होती है तो आपको ये नोटिफिकेशन करेगा कि आपकी मेमोरी फुल हो चुकी है, आप वहाँ से डेटा डिलीट कर लें। कैसे, तो आप देख सकते हैं मेरी वैसे ही sixty three G B full है, तो मैं एक जी बी का डेटा और डाल देता हूँ और उसको थोड़ी सी फुल कर देता हूँ। फुल करने के बाद अपन देखते हैं इसमें क्या नोटिफिकेशन आता है, जो कि मेरे को भी पता नहीं है क्या आएगा, बस अपडेट में था कि वो नोटिफिकेशन आएगा। तो मैं इस पर वापस पेस्ट कर देता हूँ। इसको पेस्ट करने के बाद इसको एक मिनट, ये सेम फोल्डर में मैंने यहाँ से इसको उठा के एक मिनट इसको दोबारा ही पेस्ट करता हूँ। मैं यहाँ पर गया, इस वाले फोल्डर को उठा के उस वाले फोल्डर में पेस्ट कर देता हूँ, तो मेरी मेमोरी फुल हो जाएगी और ये अभी पेस्ट होना चालू हो गया है। इसको मैं चाहे हाइड पॉपअप भी कर दूंगा तो हाइड हो जाएगा, जो कि मैंने पहले ही बताया, जो कि बहुत ही काम का फीचर था।
आपको दिख रहा होगा अब यहाँ पर हो चुका है। अब जैसे ही मेरी मेमोरी फुल होगी तो मुझे एक नोटिफिकेशन आएगी ऊपर से और मैं उसको मैनेज कर पाऊँगा ईजिली वहाँ से। अभी नोटिफिकेशन चल रही है क्योंकि कॉपी हो रहा है, तो इसको कॉपी होने देते हैं। उसके बाद देखते हैं क्या नोटिफिकेशन आने वाली है, जो कि मुझे भी कंफर्म नहीं है। बस ये उसमें लिखा था कि नए अपडेट में आपको नोटिफिकेशन मिलेगी जब भी आपकी मेमोरी फुल हो जाएगी, तो उसको होने देते हैं कॉपी। कॉपी होने के बाद पता चल जाएगा क्या उसमें नया अपडेट है और क्या नया कैसे वो नोटिफिकेशन अपन को देने वाला है। तो ये होने देते हैं, नॉर्मल कॉपी हो रहा है, आपको दिख रहा होगा दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें। मैं ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ samsung से रिलेटेड और भी कोई भी टेक अपडेट की, तो आपको डेफिनेटली उसकी आपके यूज़ की आएंगी वीडियो, तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें मेरे चैनल को। बस ये कॉपी होने वाला है, फाइनल थोड़ा सा रह गया है, थोड़ा सा और रह गया, कॉपी हो जाएगा तो फाइनल स्टेट में पता चल जाएगा कि वो जो ऑप्शन है कैसे वर्क कर रहा है। मुझे भी आइडिया नहीं है वर्क कैसे करेगा। तो आप देख सकते हैं मेमोरी हो गई है मेरी फुल। और अब आपको यहाँ पर एक नोटिफिकेशन मिल रहा है, आप देखेंगे ऊपर आपको एक नोटिफिकेशन मिलने लगा है जो कि पहले नहीं आता था स्टोरेज फुल के ऊपर। ये आपको दिख रहा होगा storage has been full, storage space running out, they might shut down, slow down your phone, delete some item, जो कि पहले वाले मैं उस पर नहीं आता था माई फाइल मैनेजर पे अपडेट पे। अब आपको ये ऑप्शन मिलने लगा है। आप जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे उस पर तो वो आपको ले जाएगा एनालिसिस पे, स्टोरेज पे, और वहाँ से एनालाइज कर पाएंगे आपने कहाँ का स्पेस है और आपको वहाँ से इजीली मैनेज कर पाएंगे। और नीचे आपको रिसाइकल बिन भी दिख जाएगी, डुप्लीकेट फाइल भी बता देगा, लार्ज फाइल भी बता देगा, अनयूज्ड फाइल्स भी बता देगा, तो आप इजीली वहाँ पर उसको मैनेज कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो मुझसे Comment करके ज़रूर पूछें, मैं डेफिनेटली रिप्लाई ज़रूर करूँगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।